आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। राजधानी भोपाल में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की उपस्थिति में सेना के तीनों अंगों का संयुक्त कमांडर सम्मेलन हो रहा है। इसमें मुख्य जोर राष्ट्रीय सुरक्षा, तीनों सेनाओं के बीच समन्वय बढ़ाने और भविष्य में साथ मिलकर काम करने के लिए थिएटर कमांड फॉर्मेट को आगे बढ़ाना है। इसके अलावा युद्ध के समय में सेना की रणनीति, रक्षा मामलों में आत्मनिर्भरता और रक्षा पारिस्थितिकी तंत्र पर भी विचार विमर्श हो रहा है। प्रमुख रक्षा अध्यक्ष जनरल अनिल कुमार चौहान, सेना प्रमुख Manoj Pande, air chief marshal V R Chaudhari और नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरिकुमार सहित तीनों सेनाओं के शीर्ष कमांडर सम्मेलन में हिस्सा ले रहे हैं। सम्मेलन की थीम है रेडी, रिसर्जेंट और रेलेवेंट। प्रधानमंत्री कल सम्मेलन को संबोधित करेंगे। नईदिल्ली में हुए आठवें स्मार्ट सिटी एक्सपो में कुल सोलह कैटेगरी में से मध्यप्रदेश की स्मार्ट सिटीज को सात कैटेगरी में अवार्ड मिले हैं। स्मार्ट सिटी इंदौर और जबलपुर को दो दो और भोपाल सागर उज्जैन को एक एक अवार्ड मिला। नगरीय विकास और आवास मंत्री भूपेन्द्र सिंह ने पुरस्कार प्राप्त करने वाले स्मार्ट सिटी के अधिकारी कर्मचारियों को बधाई दी है। आयुक्त नगरीय प्रशासन और विकास भरत यादव ने बताया है कि स्मार्ट सिटी इंदौर को बेस्ट स्टार्टअप और best water management category, Jabalpur को बेस्ट गवर्नेंस एंड इकोनॉमी तथा सिटी लीडर कैटेगरी में अवार्ड मिला है। इसी तरह स्मार्ट सिटी भोपाल को स्मार्ट पार्किंग कैटेगरी, सागर को क्लीन सिटी कैटेगरी और उज्जैन को महाकाल लोक के लिए विशेष अवार्ड प्राप्त हुआ है। गौरतलब है कि प्रगति मैदान नईदिल्ली में सत्ताईस से उनतीस मार्च तक आठवां स्मार्ट सिटी INDIA 2023 एक्सपो हुआ था। अवार्ड के लिए सोलह कैटेगरी में नॉमिनेशन जनवरी से फरवरी 2023 तक लिए गए। देश में पिछले चौबीस घंटों में कोविड नाइन्टीन के तीन हजार से अधिक नए मामलों की पुष्टि हुई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि इसी अवधि के दौरान तेरह सौ से अधिक लोग संक्रमण से स्वस्थ हुए हैं। मंत्रालय ने जानकारी दी है कि तेरह सौ से अधिक लोग कोविड से ठीक हुए हैं। मंत्रालय ने कहा है कि देश में पंद्रह हजार से अधिक सक्रिय कोविड मामले हैं और स्वस्थ होने की दर अट्ठानवे दशमलव सात आठ प्रतिशत है। पिछले चौबीस घंटों के दौरान कोविड की छह हजार से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए गए। देश भर में अब तक दो सौ बीस करोड़ पैंसठ लाख से अधिक वैक्सीन की डोज दी जा चुकी है। इंदौर में कल रामनवमी समारोह के दौरान एक मंदिर में कुएं की छत गिरने से कम से कम छत्तीस श्रद्धालुओं की मौत हो गई। आकाशवाणी से बातचीत में भोपाल के पुलिस आयुक्त मकरंद देउस्कर ने बताया है कि बचाव और राहत कार्य अभी भी जारी है।
अधिकारियों के अनुसार इंदौर के बेलेश्वर महादेव झूलेलाल मंदिर में हवन कार्यक्रम के दौरान चालीस से अधिक श्रद्धालु कुएँ में गिर गए थे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री NARENDRAMODI और कई अन्य नेताओं ने इस घटना पर शोक जताया है और घायलों के जल्द स्वस्थ होने की कामना की है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने इंदौर दुर्घटना के प्रत्येक मृतक के निकट परिजनों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष से दो दो लाख रुपए और घायलों को पचास पचास हजार रुपए की अनुग्रह सहायता राशि देने की घोषणा की। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मृतकों के परिजनों को पांच पांच लाख और घायलों को पचास पचास हजार रुपए मुआवजा देने की घोषणा की है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। शिवपुरी में ग्राम पंचायतों के विभिन्न निर्माण कार्यों के लिए निकाली गई राशि का उपयोग नहीं करने और वसूली राशि जमा करने के निर्देशों का पालन न करने पर दो सचिवों को निलंबित करने की कार्रवाई की गई है। आगरमालवा शासकीय नेहरू स्नातकोत्तर महाविद्यालय की एनएसएस इकाई द्वारा जिले के ग्राम परसखेड़ी में आयोजित किए गए सात दिवसीय विशेष शिविर का कल समापन हो गया। गुना जिले में लाडली बहना योजना के अंतर्गत पात्र महिलाओं के आवेदन दर्ज करने में लापरवाही बरतने पर ग्राम पंचायत कटूचखेड़ी के सचिव को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। सतना कलेक्टर ने मझवा ग्राम पंचायत में मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के कैंपों का निरीक्षण किया। बैतूल के ग्रामीण अंचलों की महिलाओं को स्वावलंबी बनाकर तरक्की की राह दिखाने में मध्यप्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन से संबद्ध महिला स्व सहायता समूहों द्वारा महती भूमिका निभाई जा रही है। इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।